जय श्री कृष्णा। आज हम बनाएंगे ऑथेंटिक तरीके से कश्मीरी दम आलू। बिल्कुल जैसे कश्मीरी घरों में बनते हैं ना, वैसे ही हम dum aloo बनाएंगे। तो बस यहाँ पर मैंने छह मध्यम आकार के आलू लिए हैं, जिसे हमें प्रेशर कुकर में बॉईल करना है, फिर इसका छिलका निकाल लेना है। तो ये बॉईल किए हुए आलू को हमें टूथपिक से या फिर फोक से इस तरह से छेद करेंगे, इसे इसके अंदर तक तेल जाएगा। तो इस तरह से हमें छेद कर लेना है सारे आलू को। तो चलिए अब इसे हमें डीप फ्राई करना है। तो कढ़ाई में मैंने एक कप इतना सरसों का तेल गर्म करने के लिए रख दिया है। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। सो इसमें हमें एक एक करके आलू ऐड करने हैं। दम आलू के लिए ना आपको सरसों का तेल ही यूज़ करना है। बिना सरसों के तेल से इसमें आपको ऑथेंटिक dum aloo का जायका नहीं मिलेगा। सो बाकायदा आपको इसमें सरसों का तेल ही यूज़ करना है गाइस। तो मध्यम आंच पर रखकर हमें इसे अच्छे से डीप फ्राई करना है। जब तक कि सारी तरफ से गोल्डन ब्राउन कलर और करारे फ्राई नहीं होते हैं ना, तब तक इसे हम अलट पलट करते हुए फ्राई करेंगे। इसे पलटेंगे और अच्छे से फ्राई होने देंगे। तो बस यहाँ पर आलू फ्राई हो चुके हैं। इसका कलर देखिए बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो इसे हमें निकाल लेना है। हमने आलू को फ्राई कर लिया है। जब ये हल्के ठंडे हो जाएंगे तो फिर से फोक की मदद से इसे हमें छेद करना है, जिससे मसालों का जो जायका है वो इसके अंदर तक आ जाएगा। खड़े मसालों को हम दर दर पीसेंगे। अब हमें एक बड़ी और एक छोटी इलायची लेनी है। इसमें एक लौंग डालेंगे। बस छोटा सा हमें इसमें दालचीनी का टुकड़ा डालना है। तो बस इसे हम हल्का दरदरा पीस लेते हैं। एकदम हमें बारीक नहीं पीसना है, हल्का दरदरापन रहना चाहिए। देखिए हमने मसाले क्रश कर लिए हैं। अब कढ़ाई को चूल्हे पर रखते हैं। चाहे तो आप इसे प्रेशर कुकर में बना सकते हैं। तो इसमें हमें ना पाव कप इतना सरसों का तेल ऐड करना है। तो वही तेल लेंगे जिसमें हमने आलू को फ्राई कर लिया था। अब इसमें क्रश किए हुए जो खड़े मसाले हैं वो ऐड करेंगे। साथ ही एक तेज़पत्ता भी डालेंगे। दो चुटकी भर इसमें Hing powder जाएगा। यहाँ पर हमें ना फ्लेम को एकदम धीमी आंच पर रख देना है। अब इसमें हमें डेढ़ छोटे चम्मच इतनी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है वो ऐड करनी है। बस कलर के लिए इसमें यूज़ करते हैं, बाकी इसमें कोई तीखापन नहीं रहता है। पाव चम्मच इसमें ज़ीरा पाउडर डालेंगे, पाव चम्मच हल्दी पाउडर, पाव चम्मच सौंठ पाउडर रहती है वो ऐड करनी है हमें। और बस इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मसाले जलने नहीं चाहिए, इसके लिए हमें धीमी आंच पर रखकर इसे भूनना है। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे जिससे ये अच्छे से भुनेंगे। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ और इसे अच्छी तरह से पकने देंगे। बहुत ही सिंपल रहती है ये रेसिपी। इसमें आपको ना प्याज, लहसुन और ना ही टमाटर ऐड करना है। चाहे तो आप इसमें थोड़ी दही भी ऐड कर सकते हैं, बट जो ऑथेंटिक रेसिपी है ना गाइस, उसमें दही का इस्तेमाल नहीं होता है। तो बस मुझे इस रेसिपी में कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है। सिंपल मसालों में इसे आपको दम पर पकाना है। देखिए मसाले अच्छे से भून गए हैं, मतलब एकदम गाढ़ी सी लग रही है ग्रेवी। अब इसमें ना हमें फ्राई किए हुए जो आलू है वो रखने हैं।
आलू को अब मसालों के साथ अच्छी तरह से कोट कर लेते हैं। इसका कलर देखिए गाइस, दिखने में बिल्कुल एकदम स्पाइसी लग रहा है, बट ये कश्मीरी लाल मिर्च है जो बिल्कुल तीखी नहीं रहती है। तो हमने आलू को मसालों के साथ अच्छे से कोट कर लिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, क्योंकि इसे हम दम पर पकाएंगे तो मसाले हैं ना वो बिल्कुल जलने नहीं चाहिए। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट इसमें हमें ना सौंफ पाउडर है वो ऐड करनी है। तो डेढ़ छोटा चम्मच यहाँ पर मैं सौंफ पाउडर डाल रही हूँ। पाव चम्मच Garam masala powder डालेंगे। तो बस इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और धीमी आंच पर रखकर इसे पकने देंगे। तो बस इन मसालों के साथ आलू को हम दम पर पकाएंगे, जिससे मसालों का जो फ्लेवर है वह आलू में अच्छे से आ जाएगा। इसके ऊपर ढक्कन रखेंगे, अंदर की जो स्टीम है वो बाहर नहीं आनी चाहिए, तो ऐसा ढक्कन लगाइएगा। और इसके ऊपर भारी सी चीज़ रखेंगे। तो इसे हम 30 से 35 मिनट के लिए दम पर पकने देते हैं। तो यहाँ पर मुझे 40 मिनट्स हो चुके हैं, तो अब ढक्कन को निकाल लेते हैं। देखिए ग्रेवी बिल्कुल ड्राई हो चुकी है। सब मैं आलू को आपको चेक करके दिखाती हूँ, मैं इसे आपको कट करके दिखाती हूँ। देखिए जो तेल है ना गाइस वो अंदर तक आ गया है। सो यही है जो dum aloo को टेस्टी बनाता है, नहीं तो सिंपल बॉइल्ड आलू जैसा टेस्ट लगेगा आपको, तो वो नहीं मज़ा आएगा जो dum aloo में आता है। तो मसालों का स्वाद है ना वो अंदर तक आना चाहिए। तो लीजिए यहाँ पर हमारी कश्मीरी दम आलू तैयार है। तो इसे गर्मा गर्म ना चावल के साथ ज़रूर खाइएगा, बहुत सुकून देता है। इस रेसिपी को ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा। फिर मिलती हूँ और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप घर का खाइएगा और अपना ख्याल रखिए।